अपने बालों को हर कोई लंबा, मोटा और घना ही करना चाहता है। लेकिन अगर आप उनमें से जो ज़्यादा टाइम नहीं देना चाहते, time consuming home remedies apply नहीं करना चाहते, बार बार अपने बालों में पैक अप्लाई नहीं करना चाहते और ज़्यादा महँगे प्रोडक्ट्स या चीज़ें भी नहीं यूज़ करना चाहते और इसके बावजूद अपने बालों को घना, लंबा और मोटा करना चाहते हो, तो ये वीडियो आपके लिए है। Welcome to my channel guys, मैं हूँ राबिया। आज मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ एक ऐसा सिंपल सा Hair Growth Spray जिसको सबसे पहले तो आपको बनाना बहुत ही आसान है, दूसरा लगाने के बाद आपको इसको बार-बार हेयर वॉश करने की ज़रूरत नहीं है। इसको बस थोड़ा सा ही आपको आपके स्कैल्प में अपनी जड़ों में स्प्रे करना है, सूखने देना है और आप अपने बालों को रेगुलर की तरह स्टाइल कर सकते हो। रोज थोड़ा-थोड़ा बस ये स्प्रे आपको आपकी जड़ों पे अप्लाई करते रहना है। एक हफ्ते में ही आप देखोगे बिना ये घंटों वाले पैक्स और हेयर मास्क लगाए आपके बालों का झड़ना रुक जाएगा और आपके बालों की ग्रोथ तेज़ी से होने लगेगी, आपके बाल जो है वो लंबे होने लगेंगे, नेचुरली थिक और घने होने लगेंगे। ना कोई ऑयलिंग करनी है, ना कोई पैक लगाना है, कोई मास्क लगाना है, ना कोई सीरम लगाना है, बस इसको आपको आपकी जड़ों में स्प्रे कर लेना है। कॉलेज जाने वाली लड़कियों से लेकर हाउसवाइफ या कोई भी एज की विमेन और मेन, कोई भी इसको यूज़ कर सकता है। आसान भी है इसको यूज़ करना और इसके फ़ायदे ज़बरदस्त है। बहुत ही ईजी, पावरफुल, इफेक्टिव ये Hair Growth Spray है जो आपके बालों को बिना कोई झंझट के लंबा, मोटा और घना कर सकती है, आपके बालों की चोटी को मोटी कर सकती है। तो इसलिए इस वीडियो को ध्यान से देखें, तरीका जैसे मैं बता रही हूँ बिल्कुल उसी तरीके से फॉलो करें। सबसे पहले आपको लेना है एक चौथाई कप मेथी दाना और इसमें आपको दो कप पानी डालकर इसको आपको रात भर के लिए भिगो के रखना है। नेक्स्ट है आपको दो कप की जगह सिर्फ एक कप ये मेथी का पानी मिलेगा और हमको यही इतना ही पानी चाहिए, लेकिन इसमें भरपूर मेथी की गुडनेस, रिचनेस, प्रॉपर्टीज होगी, उसका एक्सट्रैक्ट होगा जो हमको बालों की ग्रोथ के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है। तकरीबन एक कप जितना मेथी वाटर आपको निकलना चाहिए, मिलना चाहिए। अब आप एक मिक्सर जार लेंगे, मिक्सर जार में डालेंगे एक से डेढ़ मुट्ठी आप कड़ी पत्ते की डालेंगे। इसके बाद इसमें एक छोटा टुकड़ा जिंजर का, इसको काट के इस तरीके से डालेंगे। एक चौथाई कप नॉर्मल प्लेन वाटर डालें। इन सबको आप अच्छी तरीके से ग्राइंड करें। ग्राइंड करने के बाद इसको छान लें, छन्नी के हेल्प से, स्ट्रेनर की हेल्प से इसको छानें और इसी के साथ इसमें एक कप मेथी का पानी जो अभी जस्ट आपने निकाला है वो डालें। ये जो एक्सट्रैक्ट आपको मिला ना, इसमें गुडनेस है मेथी की, कड़ी पत्ते की, जिंजर की। हेयर ग्रोथ देने के लिए, हेयर थिनिंग को रोकने के लिए ये इतना ज़्यादा पावरफुल एक्सट्रैक्ट है। इसका ज़बरदस्त फ़ायदा उठाने के लिए आप इसमें डालें बस एक चम्मच एलोवेरा जेल और डालें कुछ बूंदे रोज़मेरी एसेंशियल ऑयल की। प्लीज़ ये अपने पास मंगा के रखें, आपके लिए बहुत ज़रूरी है अगर आप हेयर ग्रोथ चाहते हो तो, और ये आसानी से चाहते हो तो ये सारी चीज़ें आपको बहुत फ़ायदा करती है। इसमें पंद्रह से बीस ड्रॉप्स आप रोज़मेरी एसेंशियल ऑयल की डालें। इनकेस अगर आपके पास नहीं हो तो आप इसको स्किप कर सकते हो। ये सारी चीज़ों को आप अच्छी तरीके से मिक्स करें और इसको एक स्प्रे बॉटल में भर के अपने फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हो। एक से दो महीनों के लिए आप अपने फ्रिज में इसको स्टोर करके रख सकते हो। इसको यूज़ करने का तरीका बहुत ही आसान है, बस इसको अपनी जड़ों में ना हल्के से आपको स्प्रे कर लेना है। ये बहुत जल्दी सूख जाता है आपके बालों में, आपकी जड़ों में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाता है और वो अपना काम करने लगता है। आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं, हेयर वॉश करने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने बालों को नॉर्मली स्टाइल कर सकते हो। सेकेंड डे भी आप अपने बालों में इसको हल्का सा जड़ों में, बस जड़ों में स्प्रे करना है, पूरे लेंथ में स्प्रे नहीं करना है, जड़ों में स्प्रे कर सकते हो, ये ऑटोमेटिकली एब्जॉर्ब हो जाता है, सूख जाता है, आप वो कर सकते हो। जिस दिन आपको हेयर वॉश करना है, मैं आपको रिकमेंड करूंगी हेयर वॉश करने के एक से दो घंटे पहले बहुत ज़्यादा क्वांटिटीज़ के अपने बालों में स्प्रे करें ताकि आपके पूरे जड़ों में अच्छी तरीके से समा पाए। डेली जब आप इसको स्प्रे करते रहोगे, डेली बेसिस पे आपको ये सारी हेयर ग्रोथ इंग्रेडिएंट की जो रिचनेस है, जो प्रॉपर्टीज़ है, जो गुडनेस है वो आपको मिल रही है, इनकी ताकत आपको मिल रही है, इसका रिजल्ट आपको मिल रहा है, आपके जड़ों में ये समा रहा है। डेली बेसिस पे आपकी जड़ों को वो न्यूट्रिशन, वो नरिशमेंट मिल रहा है, आपके फॉलिकल्स जो है वो मजबूत हो रहे हैं। डेली बेसिस पे ये आपके जड़ों में काम कर रहा है। डेली बेसिस पे आपकी हेयर ग्रोथ जो है वो थोड़ी थोड़ी बूस्ट हो रही है। और जब आप इसको हेयर वॉश करने से पहले अप्लाई करते हो, ये सारे इंग्रेडिएंट्स की जो रिचनेस है वो आपकी जड़ों में बहुत अच्छी तरीके से पेनिट्रेट होती है, समाती है, आपके बालों को लंबा मोटा घना करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करती है। सारे हेयर ग्रोथ बूस्टिंग इंग्रेडिएंट है गाइस, जिसका हमने स्प्रे बना के बहुत ही आसान तरीके से इसको यूज़ किया है। जिस दिन हेयर वॉश करने वाले हो उसको थोड़ा ज़्यादा अप्लाई करो, वेट करो एक से दो घंटे के लिए, उसके बाद में अपने बालों को वॉश करो और इसी तरीके से अपने बालों में इसको यूज़ करते रहो एवरीडे बेसिस पे हल्का हल्का स्प्रे करके। कुछ ही यूज़ में आपके बालों का झड़ना तो रुक ही जाएगा। एक महीने में आप अपने बालों को लंबा घना देख सकते हो, आपके बालों में घनापन आता है, मोटापा आता है, आपके एक एक स्ट्रैंड मोटे होने लगते हैं इससे, ये एवरी स्ट्रैंड पे काम करता है, आपके बाल घने होने लगते हैं इससे, आपके बाल लंबे होने लगते हैं इससे, आपके बाल यहाँ से यहाँ पहुँच सकते हैं। ये सिंपल से एवरीडे बेसिस यूज़ करने वाले no hair wash needed hair growth spray से। ये पावरफुल रेमेडी है गाइस, ये पावरफुल कॉम्बिनेशन है, बहुत ही सिंपल सा तरीका है, आसान तरीका है, हर कोई इसको यूज़ कर सकता है, इसको ज़रूर ट्राई करें। उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आया है, पसंद आए तो इसको ट्राई करें और वीडियो को लाइक करना ना भूले, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं राबिया फिलहाल के लिए साइनिंग ऑफ, मिलूंगी मेरे अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.